नमस्कार फ्रास्न हुश्विकार देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हो सुनीता रायशर्मा आज हम आपको महादेव के एक महाशक्ती की चमतकारी शक्तियों से भरे शिव के प्रिया रुद्राक्ष की बात करके उसकी जानकारियां देने वाले हैं माना जाता है कि भगवान शिव के नेत्रों से निकला है रुद्राक्ष शिव क्रपा के लिए कई उपाय बताए गए है रुद्राक्ष का प्रियोग इन्ही उपायों में से एक है रुद्राक्ष पहनने से क्यों प्रसन न हूँ जाते हैं भगवान भूले ना आखिर रुद्राक्ष पहनने के क्या क्या हूते हैं लाव जानिए महादेव की शक्ति का साक्षाद स्वरू महादेव की भावनाओं का प्रती रूप ये रुद्राक्ष है महादेव की नेत्रों से निकली महाशक्ति है कहते हैं कि रुद्राक्ष भगवान सीव का एक भरदान है उनके सीव जब दुखी हुए थी तो उनके आखों से आसु बहने लगे वहाद आसु धरती पर गिर कर रुद्राक्ष का रुद्राक्ष कर लेता है रुद्राक्ष रहाने वारे को भवान सीव बरिकेट बार प्राक्ष हो की है किसी भी प्रगाय का रोख सुख भय उसे नहीं होता है भवान सीव बहुत ही प्रसंद होते है रुद्राक्ष रहाने से नौक रहोगा जोगी दुस्परभाव है उभी कम होता है यहां तक मैं कहा सकता हूँ कि विल्कु समाथ हो जाता है रुद्र के आश्रू मतलब रुद्राक्ष ये भोलेनात के आशों से बना है ऐसी दिव्य शक्ती जिसमें हर समस्या का समाधान शिपा है जिसे धारन करपा सकते हैं महादेव की महाकरपा रुद्राक्ष एक पेड़ के फल की गुठली है जिसका औशदिये और आध्यात्मिक महत्व है माना जाता है कि रुद्राक्ष भगवान शिव के आशों से पैदा हुए थे इनको धारन करने से और विशेश प्रयोग करने से विशेश तरहा के परिणाम प्राप्त होते हैं माना जाता है कि रुद्राक्ष शत्रु बाधा से रक्षा करता है चोधा मुकी रुद्राक्ष पाय जाते हैं गौरी शंकर और गणीश रुद्राक्ष भी पाया जाता है कि रुद्राक्ष मेरे जाने काड़ी के रुद्राक्ष एक से लिकर 21 प्रकार के होते हैं हलागी कुछ बिद्वा ने कहते हैं कि एक से लिकर 14 प्रकार रुद्राक्ष है लेकिन मैं इसे नहीं मानता हूँ रुद्राक्ष एक से लिकर 14 यानि 21 तक होते है कलाशपती की भक्ती का सबसे सरल उपाई है रुद्राक्ष वो रुद्राक्ष जो भगवान शिव के आंसों से जन्मा माना जाता है जिसे प्राचीन काल से ही प्रयोग में लाया जाता रहा है रुद्राक्ष इस धर्ती पर अकेली ऐसी वस्तु है, जुसे मंत्र जाप और ग्रहों को नियंत्रित करने के लिए सबसे उत्तम माना जाता है रुद्राक्ष की महिमा जितनी आप चांते समझते हैं, उससे कही अधिक है इसकी शक्ती रुद्राक्ष के शक्ति को मापना भी आसा नहीं कैसे हुआ रुद्राक्ष का जन कहते हैं भगवान श्रिव आखे बंद करके हजारों साल ध्यान में लीन रहे और जब ध्यान से जागे तो उनकी आँखों से कुछ बूंद आसू जमीन पर गिरे उन्हीं आसों से रुद्राक्ष का पौधा होगा जीवन में आने वाले संघर्षों को दूर करने के लिए रुद्राक्ष के इस्तमाल को अचूप माना गया है लेकिन रुद्राक्ष सिर्फ शिवभक्ती के लिए ही प्रचलित नहीं रुद्राक्ष पास हो तो कोई भी नकरात्मकूर्जा परिशान नहीं करती रुद्राक्ष शाररे कॉर्मान से कूर्जा को सकरात्मक बनाता है रुद्राक्ष एक सुरक्षा कवच के तरहा काम करके परिशानिया दूर करता है काम होने में बाधा आ रही हो तो रुद्राक्ष धारन करना लाबकारी होता है अब आपने चमतकारी रुद्राक्ष का महत्वतो जान लिया लेकिन क्या आप जानते हैं कि रुद्राक्ष कैसे आपको बड़ा लाप पहुचा सकता है और किन हालातों में रुद्राक्ष आपका नुक्सान जा सकता है रुद्राक्ष को धारन करने से पहले उसके लाब लेने से पहले उसकी साथ धानियों का भी ध्यान रखे कैसे करें रुद्राक्ष को धारन ताकि ना हो कोई समस्या मिले सिर्फ लाब शल ये जाने रुद्राक्ष को लाल धागी या पीले धागी में धारण करें इसे पूनिमा, अमावस्या या किसी सुमवार को धारण करना श्रेष्ट होता है रुद्राक्ष 1, 27, 24 या 108 की संख्या में ही धारण करना चाहिए इसको धारण करने के बाद मास मदिरा का सेवन ना करें पूरंढ़ नियम और श्रधा से रुदराक्ष धारन करेंगे, तो आपके सभी कश्ट दूर होते जाएंगे और मनोकामनाय भी पूरी होंगी विशेश लाप पाने के लिए रुद्राक्ष कैसे धारन करें आगे जाने रुद्राक्ष पहनने से विशेश फल मिलता है और अगर अपनी जरूरत के मताबिक रुद्राक्ष को धारन किया जाए तो जरूर पूरी होती है मनोकामना रुद्राक्ष के वैसे तो कई प्रकार भी हैं हर किसी की एक पहचान है लेकिन असली रुद्राक्ष की पहचान कर पाना इतना आसान भी नहीं कैसे आप असली और नकली रुद्राक्ष की पहचान खुद कर सकते हैं ये जानगे चमतकारी शक्तियों से भरा है शिव का प्रिये रुद्राक्ष रुद्राक्ष की शक्ति भले ही आपको अपनी आँखों से ना दिखाई देती हो लेकिन जियोतिशी कहते हैं कि रुद्राक्ष की शक्ति रतनों की शक्ति से कहीं ज्यादा है इसलिए मंद्र जाप में रुद्राक्ष का प्रेयोग होता है ऐसे प्रकार की रोग सोग का भैणी होता है मने अपने जीवन में देखा हैं कि जो फी रुडूराख अचुद्राख्ञ है तो मुअ पक्रता है लूए पिर अपने बूरदाख्य ती हल्यकै का करता है कि अब पन से बस्कार कίν पने से बमाडे प dere sonra तंद मत्रगार कोई साया नहीं पड़ता ऐसा बेपी अकाल उर्टू का डर उसे नहीं चाता है जोतिश के जानकारों की माने तो हर इंसान अगर अपनी ज़र्वत के हिसाब से रुद्राक्ष धारन करे तो जीवन की हर दिशा में सुक शानती और संपनता का आगमन होता है हर मनो कामना पूरी करता है रुद्राक्ष तो आए जानते हैं कि कौन सी समस्या के लिए कौन सा रुद्राक्ष धारन करना लाबकारी होगा शीग्र विवाह के लिए दो मुखी रुद्राक्ष या गौरी शंकर रुद्राक्ष शिक्षा और एक आगरता के लिए पंच मुखी रुद्राक्ष स्वास और आयू के लिए एक मुखी या ग्यारा मुखी नौकरी की बाधाउं से बचने के लिए तीन मुखी रुद्राक्ष रुद्राक्ष खिसकर तिलक लगाने से तेज और सौंदर्य में वृद्धी होती है मस्तफ पर रुद्राक्ष का लेप लगाने से मानसिक शान्ती भी मिलती है और शिक्षा में अच्छे परिणाम मिलते हैं रुद्राक्ष परमशक्ति शाली संगरचना है जमतकारी शक्तियों से भरा है अगर रुद्राक्ष होगा आपके पास तो मुसीबते हो जाएंगे आपसे कोसो दूर लेकिन रुद्राक्ष की पहचान आप कैसे करें क्योंकि अगर ना हो असली रुद्राक्ष की पहचान तब नकली रुद्राक्ष कर सकता है नुकसान असली और नकली रुद्राश की पाचान बहुत आसान है आप ज़िए असली रुद्राश को जल्ब डालते हैं तो रुद्राश डूप जाता है लेकिन यदि नकली रुद्राश को डालते हैं तो फ्लेट तेरने लगता है उबाले जाने पर भी रुद्राक्ष का रंग नहीं निकलता नहीं उस पर कोई असर होता है रुद्राक्ष को पानी में डालने पर भी वो डूपता नहीं रुद्राक्ष सर्सों के तेल में डालने पर अपनी रंग से गहरा हो जाता है काले और गहरे भूरे रंग के दिखने वाला रुद्राक्ष ज्यादतर इस्तमाल किये होए होते है रुद्राक्ष को सुई से कुरुदने पर भी उसका रेशा नहीं निकलता असली रुद्राक्ष की उपरी सतय कभी भी एक रूप नहीं होगी रुद्र के अंश रुद्राक्ष से मिलेंगी खुश्या दूर होंगे आपके दुख संता अब आप भी रुदराक्ष धारन करके अपनी तमाम मुश्किलों से निजात पा सकते हैं महादेव की असीम प्रिपा पा सकते हैं रुदराक्ष धारन करने से कैसे शांत होंगे शनी देव आगे जाने आप देखते रहेगा जी एंटी